Hello everyone, welcome back to my channel easy life with Varsha. तो आज मैं बात करने वाली हूँ banana facial की। तो क्या आपके घर में इस तरीके का बनाना फेंक दिया जाता है? क्योंकि ये ख़राब हो चुका है, ये बाहर से ऐसा दिख रहा है कि जैसे पूरी तरीके से सड़ चुका है, तो इसका कोई यूज़ नहीं है, इसलिए इसको इसको उठा के फेंक दिया जाता है। जी हाँ, मेरे घर में भी फेंक दिया जाता था, लेकिन अब नहीं फेंका जाता। और मैं गारंटी लेती हूँ कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप भी इस तरीके के केले को बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं, इनफैक्ट अपने यूज़ में लेंगे। तो इसका यूज़ क्या क्या कर सकते हैं, देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस तरीके का जो केला होता है ना, ये देखने में तो ऐसा होता है कि पूरी तरीके से मतलब ख़राब हो चुका है, सड़ चुका है, कि ये भले ही अंदर से अच्छा हो कि ऊपर से इसका कहते नहीं शक्ल ऐसी हो गई है कि हम इसको खा तो नहीं सकते। तो आप इस तरीके के केले से आप हेयर मास्क बना सकते हो, आप फेशियल कर सकते हो, आप केक्स बना सकते हो, मफिन्स बना सकते हो या पैनकेक्स बना सकते हो बच्चों के लिए। तो इस तरीके का केला इन सब चीज़ों में आप यूज़ कर सकते हो। तो फिलहाल तो आज मैं बात करने वाली हूँ फेशियल की। तो इससे किस तरीके से फेशियल करना है, इस तरीके के जो केले होते हैं ना, जो बहुत ज़्यादा पक जाते हैं यानी कि गल जाते हैं, तो केले के जो तो इस तरीके का जो केला होता है यानी कि जो केला बहुत ज़्यादा गल जाता है, उसके माइक्रो न्यूट्रिशंस जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं। तो इस तरीके के केले को आप फेंकिए नहीं, यूज़ में लीजिए। तो अब पार्लर जैसा ग्लो मिलेगा आपको घर पर, इसी बहुत ज़्यादा गले यानी कि सड़े ओवर राइप केले की हेल्प से इसका फेशियल आप कीजिए और आपको जो ग्लो मिलेगा ना आपके स्किन पे, आप सच में आप सोचेंगे कि क्या हमने पार्लर में इतना पैसा बर्बाद किया, वो ग्लो तो आप घर बैठे कर सकते हो, अपने फेस पे वो ग्लो ला सकते हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं कि कैसे करते हैं केले से फेशियल। तो फेशियल करने से पहले आपको अपनी स्किन को अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है। उसके बाद हमें लेना है ये केले का छिलका। सबसे पहले हम स्क्रबिंग करेंगे। स्क्रबिंग के लिए मैंने ये कटोरी में लिया है चावल का आटा। आप चाहें तो चावल के आटे की जगह सूजी भी ले सकते हैं, रवा जिसे बोलते हैं। तो उसको ऐसे ही छिलके में लगा के और आपको रब कर लेना है सर्कुलर मोशन में, गोल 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 घुमा के अच्छी तरीके से scrub कर लेना है आपकी स्किन पे। केले के छिलके जो होते हैं, इसकी जो स्किन होती है, आप चाहें तो इसकी स्किन चम्मच की हेल्प से निकाल सकते हैं और उसमें मिक्स करके उससे भी scrub कर सकते हैं, या आप ऐसे भी छिलके के हेल्प से कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपकी स्किन जो है वो अच्छी तरीके से क्लीन हो जाती है, साथ ही साथ जो आपके ओपन पोर्स हैं ना वो भी मिनिमाइज़ हो जाते हैं। तो आपकी स्किन जो है वो काफ़ी स्मूथ दिखती है।
तो scrub से क्या होता है कि जो भी जमी हुई गंदगी होती है, धूल मिट्टी होती है, वो साफ़ हो जाती है। डेड स्किन लेयर्स से त्वचा जो है वो डल दिखाई देने लगती है। तो नेचुरल ग्लो जो होता है, जो आपकी स्किन का नेचुरल ग्लो होता है, उसे बनाए रखने के लिए, उसे साफ़ सुथरा रखने के लिए आपको scrub करना बहुत ज़रूरी होता है। तो बीच बीच में scrub करते रहना चाहिए। केले में जो होता है, vitamin C, vitamin B twelve और पोटेशियम होता है, जिसकी वजह से मुहासे, पिंपल, दाग धब्बों को दूर रखता है ये और स्किन को मॉइस्चराइज रखता है। तो आपको इस तरीके से सर्कुलर मोशन में scrub कर लेना है। कम से कम पाँच मिनट तक आपको scrub करना है। आपको अपने फेस पे, अपने नेक एरिया पर भी scrub कर लेना है। आप चाहें तो आप अपनी कोहनियों पर भी scrub कर सकते हैं कि क्योंकि क्या होता है वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा गंदगी होती है। तो इस तरीके से आपको scrub करना है। इसके बाद आपको अपने फेस को क्लीन कर लेना है पाँच मिनट के बाद। तो मैंने नॉर्मल वाटर से अपने फेस को क्लीन कर लिया है। अब बारी आती है फेशियल क्रीम की। तो फेशियल क्रीम बनाने के लिए ये जो हमने बनाना इसका स्किन निकाला था, मैंने यहाँ पे हाफ बनाना लिया है। फॉक की हेल्प से इसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी, मिक्स कर लूँगी। आप चाहें तो मिक्सर में भी लगा सकते हैं, लेकिन ये गला हुआ है तो अच्छे से हो जाता है, फॉक की हेल्प से भी अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो यहाँ पे ये मैं फॉक की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसके बाद ये देखिए, अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच शहद। एक छोटा चम्मच शहद लिया है मैंने यहाँ पर, वो हम डाल देंगे बनाना में। आप चाहें तो इसमें लेमन भी डाल दे सकते हैं, लेमन की कुछ ड्रॉप्स डालने हैं, स्पून नहीं, सिर्फ कुछ ड्रॉप्स लेमन के भी डाल सकते हैं। और इसमें मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच के करीब दही। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप दही नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये आपका एक अच्छा सा फाइन पेस्ट रेडी हो जाएगा, जैसे कि फेशियल क्रीम होती है उस तरीके से आपको दिख रहा होगा। मिक्सर में अगर आप डालेंगे तो बहुत अच्छे से बारीक एकदम पेस्ट बन जाता है, नहीं तो थोड़े थोड़े पार्टिकल्स रह जाते हैं, बट कोई बात नहीं है, इससे भी अच्छी तरीके से फेशियल हो जाता है। तो इस तरीके से आपको, जैसे आप फेशियल मसाज करते हैं, फेस मसाज, उसी तरीके से आपको मसाज कर लेना है अपने फेस पे, अपने नेक पे। स्टेप बाय स्टेप आपको मसाज करना है। मसाज करने से क्या होता है, स्किन का ब्लड सर्कुलेशन जो होता है वो बढ़ता है और आपकी स्किन पे ग्लो नज़र आता है और ड्राइनेस दूर होती है, स्किन मॉइस्चराइज होती है। बनाना जो होता है, बनाने में पोटेशियम होता है, इसलिए ये स्किन के ड्राइनेस को दूर करता है और स्किन को मॉइस्चराइज रखता है। इसमें बहुत अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, जो कि एंटी एजिंग साइंस जैसे फाइन लाइंस, झुर्रियों को दूर करने में हेल्प करते हैं। साथ ही साथ अगर आपकी स्किन पे झाइयाँ हैं तो झाइयों को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है बनाना। तो अगर आपकी स्किन पे झाइयाँ हैं, कील मुहासे हैं, पिंपल्स हैं या झुर्रियाँ हो गई हैं, एंटी एजिंग कोई भी साइन हो, वो आपको ठीक करने में बहुत हेल्प करता है बनाना।
तो यहाँ पे आपको पाँच से दस मिनट तक अच्छे से मसाज कर लेना है। यहाँ पे मैं बहुत हल्के हाथों से अपने फेस पे मसाज कर रही हूँ। आपको ऐसा लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा मैं घिस रही हूँ, तो ऐसा नहीं है। बहुत हल्के हाथों से मैं मसाज कर रही हूँ। आपको भी बिल्कुल हल्के हाथों से मसाज करना है। देखने में शायद आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत ज़्यादा घिस रही हूँ, बट मैं बहुत हल्के हाथों से अपने स्किन को अच्छी तरीके से मसाज कर रही हूँ। तो इस तरीके से आपको करना है। आपको अपने नेक पे भी कर लेना है। अगर नेक पे भी कालापन है तो वो भी दूर हो जाएगा। अगर आपकी कोहनियों पे कालापन है तो वो भी दूर हो जाएगा। तो आपको पाँच मिनट तक इस तरीके से मसाज करना है, स्टेप बाय स्टेप जो भी फेशियल स्टेप होते हैं, या वैसे ही आप इजीली मसाज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा मसाज कंप्लीट हो गया है। अब आपने क्या करना है, आपने अपने फेस को नॉर्मल वाटर से क्लीन कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने मेरा फेस क्लीन कर लिया है। अब बारी आती है फेस पैक की। तो मेरे टी शर्ट पे भी थोड़ा सा गिर गया है। तो अब हम बनाते हैं फेस पैक। फेस पैक के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपने जो अभी फेशियल क्रीम रेडी की थी वो वही आपको थोड़ा एक्स्ट्रा बना लेना है और उसको रख देना है थोड़ा सा बचा के। उसी में देखिए एक चम्मच मैं यहाँ पे ऑरेंज पील पाउडर ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास संतरे के छिलके का चूर्ण यानी कि ऑरेंज पील पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह पे बेसन यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बेसन नहीं सूट करता है तो आप इसकी जगह पे चंदन पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। जो आपको सूट करता है आपकी स्किन के लिए वो आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे तीन चीज़ें बता दी हैं। या तो संतरे के छिलके का पाउडर आप यूज़ कर लीजिए, या बेसन यूज़ कर लीजिए, या फिर आप चंदन पाउडर यूज़ कर लीजिए। जो आपको आपकी स्किन को सूट करता है वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से पैक अप्लाई कर लेंगे हम अपने पूरे फेस पे। और उसी फेशियल क्रीम में ये ध्यान रखिए जो हमने पहले बनाई थी, अलग से कुछ भी नहीं करना है, उसी में हमको ऐड करना है। ये सिर्फ एक इंग्रेडिएंट और ऐड कर देना है और थोड़ा ड्राई हो जाएगा, फिर हम फेस पैक की तरह इसको अपने फेस पे अप्लाई कर लेंगे। और अप्लाई करने के बाद आपको इसको पंद्रह मिनट बीस मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। पंद्रह मिनट में अच्छी तरीके से सूख जाता है और उसके बाद फिर से आपको नॉर्मल वाटर से क्लीन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं मेरा फेस पैक मैंने लगा लिया है। अभी हम वेट कर लेते हैं इसका सूखने का। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये जो पैक है वो अच्छी तरीके से सूख गया है, आपको दिख रहा होगा। तो अब मैं इसे वॉश करके आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने मेरा पैक मैंने फेस को वॉश कर लिया है और आप मेरा फेस देख सकते हैं। बहुत अच्छा ग्लो आता है, बिल्कुल फेशियल वाला आपकी स्किन। सबसे ज़्यादा तो आपकी स्किन बिल्कुल मॉइस्चराइज रहेगी, ड्राई नहीं होगी, साथ ही साथ सॉफ्ट और स्मूथ रहेगी और ग्लोइंग भी हो जाएगी। और इस पैक फेस पैक सॉरी इस फेस पैक या इस फेशियल से बिल्कुल पार्लर जैसा ग्लो आएगा आपकी स्किन पे।
तो फेस पैक के बाद आपको यूज़ कर लेना है ये एलोवेरा जेल, ये ज़रूरी है। फेस पैक के बाद इसको आपको लगाना ही लगाना है, बहुत थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं। तो ये आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया होममेड फेशियल का। तो आप देख सकते हैं। आई होप कि आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। तो आप भी इस्तेमाल कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये फेशियल। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।